आपको लगता हो कि कोई आपको मार देगा, इस प्रकार का डर आपके अंदर हो, कोई आपकी हानि कर देगा, इस प्रकार का डर आपके अंदर हो, किसी को फेस करने में आपको डर लगता हो, किसी से बातचीत करने में आपको डर लगता हो।
मेरे प्रभु आज हर प्रकार का वो डर जो इन भाई बहनों के जीवन में है, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उस डर को दूर करते पिता।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आपके जीवन में कोई डर का विषय हो जिस कारण आप बहुत अधिक डरते हैं, घबराते हैं। हो सकता है आपके अंदर वो डर बैठ गया हो, या फिर आपके परिवार वालों के अंदर, या फिर किसी बच्चे के अंदर, या फिर आपके बच्चों के अंदर वो डर हो, तो आज परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है। वो डर आपके जीवन से दूर चला जाएगा। आप किसी भी चीज से यदि डरते हैं तो प्रभु यीशु मसीह उस डर से आपको छुटकारा देगा। अपने भविष्य का डर आपको हो सकता है, पानी का डर आपको हो सकता है, जानवरों का डर हो सकता है, अकेलेपन से डर लगता है, या अंधेरे में डर लगता है, अनेक प्रकार के डर आपको हो सकते हैं। या फिर आपको लगता हो कि कोई आपको मार देगा, इस प्रकार का डर आपके अंदर हो, कोई आपकी हानि कर देगा, इस प्रकार का डर आपके अंदर हो, किसी को फेस करने में आपको डर लगता हो, किसी से बातचीत करने में आपको डर लगता हो। हो सकता है अनेक प्रकार के कारण आपके जीवन में हो जिनसे आपको डर लगता हो। आपको डर लगता हो कि कहीं इस बीमारी से आपकी मृत्यु ना हो जाए, आपको डर लगता हो कहीं इस समस्या में पड़कर आप अपना सब कुछ न खो दो। इस प्रकार के अनेक प्रकार के डर आज मसीह भाई बहनों के अंदर हैं, जबकि परमेश्वर का वचन स्पष्ट बताता है कि मत डर, लेकिन फिर भी हम ऐसे बहुत से भाई बहन छोटी-छोटी बातों पर बहुत अधिक डरते हैं, बहुत अधिक डरते हैं। आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो आपके मन में डर है, या फिर जो घर में है उनके मन में डर है क्योंकि आप घर से बाहर गए हैं, आपके बच्चे स्कूल जा रहे हैं, हो सकता है आप भी डरते हो कहीं उनके साथ में कोई बुरी घटना ना हो जाए। इस प्रकार की नकारात्मक बातें हम इससे बहुत से भाई बहनों के अंदर हैं डर के लिए। तो आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि परमेश्वर का वचन आपसे क्या कहता है और ये डर आपके जीवन से दूर हो जाएगा। और इस डर के लिए आप एक पोस्टर भी बना सकते हैं और अपने घर में लगा सकते हैं ताकि आपके बच्चे जब भी इधर-उधर जाएं या फिर आप इधर-उधर जाएं तो उसे पढ़ें और वो डर आपके जीवन से दूर हो जाए। आपको एक ढाढ़स मिले, एक विश्वास मिले, वो आप, आप, आप विश्वास में मजबूत हों कि परमेश्वर का वचन कहता है कि मत डर, मैं तेरे साथ में। एक वचन हम लोग देखेंगे यशायाह की किताब उसका चौवन अध्याय और चौदह पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है,
तू धार्मिकता के द्वारा स्थिर होगी, तू अंधेर से बचेगी, क्योंकि तुझे डरना ना पड़ेगा। तू भयभीत होने से बचेगी, क्योंकि भय का कारण तेरे पास ना आएगा।
आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि तुझे डरना न पड़ेगा। क्यों डरना न पड़ेगा? क्योंकि वो भय का जो कारण है, वो डर का जो कारण है, वो तेरे पास न आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि परमेश्वर तेरी प्रोटेक्शन है, परमेश्वर तुझे प्रोटेक्ट करने वाला है, परमेश्वर तेरे चारों ओर एक शहरपनाह है तुझे बचाने के लिए। एक कवच के समान, एक कवच के समान परमेश्वर तेरे चारों ओर है और तू उसके बीच में है। तो कोई भी जो डर का कारण है, जिससे आप डरते हैं, वो तेरे पास ना आएगा। इस वादे पर भरोसा कर ले। तुझे डरना ना होगा, तुझे डरने की आवश्यकता नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि परमेश्वर तेरे प्रोटेक्शन है, परमेश्वर तुझे सुरक्षित रखने वाला है, परमेश्वर तुझे बचाने वाला है, और वो जो डर का कारण है वो तेरे पास ना आएगा। सपोज कोई व्यक्ति जो आपको मारना चाहता है तो वो आपके पास नहीं आ पाएगा। क्यों नहीं आ पाएगा? क्योंकि परमेश्वर आपको प्रोटेक्ट करने वाला है। इसीलिए बाइबल कहती है कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए जाएंगे उनमें से तुझ पर कोई भी सफल नहीं होगा। क्यों सफल नहीं होगा? क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारी ढाल है, क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारा कवच है, क्योंकि हमारा परमेश्वर हमें बचाने वाला है। वो हमारी शहरपनाह है, वो हमारे चारों ओर एक दृढ़ चट्टान के समान खड़ा है, ताकि कोई भी उसके लोगों की हानि न करे। तो आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा, इस वचन पर भरोसा रखें कि कोई भी डर का कारण मेरे पास ना आएगा। इस वचन पर भरोसा रखें कि मत डर, मैं तेरे साथ में हूं। प्रभु यीशु मसीह ने कितनी ही बार कहा कि मत डरो, मत डरो। परमेश्वर ने तुम्हें डर का आत्मा नहीं दिया, सामर्थ्य और संयम का आत्मा दिया है, इसलिए डरे नहीं, बिल्कुल भी डरने की आवश्यकता नहीं। दानियल को जब शेरों की मांद में डाल दिया गया तो वो डरा नहीं। शद्रक मेशक अबेदनगो को जब आग के भट्टे में डाल दिया गया, वे डरे नहीं। डर उनके अंदर नहीं था। और आज आपके अंदर भी ये डर नहीं होना चाहिए। यदि कभी भी आपके मन में ये डर की भावना उत्पन्न हो तो उसी समय आपको इस वचन को बोलना है कि मत डर, मैं तेरे साथ में हूं। डर का कारण मेरे पास ना आएगा। मुझे भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है, मुझे डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि परमेश्वर मेरा प्रोटेक्शन है, परमेश्वर मुझे बचाने वाला है, परमेश्वर मेरी चारों ओर मेरी ढाल है, मेरी आड़ है। निश्चय जब आप इस प्रकार का विश्वास रखते हैं तो प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में उसी प्रकार से कार्य करते हैं। तो आज आप हमारे साथ में मिलकर प्रार्थना करें और हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे और वो डर आपके जीवन से चला जाएगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
जय मसीह की। मैं दिल्ली से उपासना बोल रही हूँ। मेरी एक गवाही है। मैं सेवन मंथ प्रेग्नेंट थी और कॉम्प्लिकेशंस के कारण मुझे सेवन मंथ में डिलीवरी करनी पड़ी। मेरी बेबी एनआईसीयू में थी। उस वक्त मैंने और मेरे परिवार के लोगों ने ब्रदर pk masih और सिस्टर Amrita masih के यहाँ प्रार्थना रिक्वेस्ट भेजे कि मेरी बेबी जल्दी से जल्दी भली चंगी हो जाए और घर वापस आ जाए। अब मेरी बेबी भली चंगी है, वो घर वापस आ चुकी है। मैं प्रभु यीशु का तहे दिल से कोटि कोटि नमन करती हूँ।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस नई सुबह के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सब खुश हैं और आपने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं प्यारे पिता, हम सब के उद्धारकर्ता, हमारे जीवित प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं इस नए दिन के लिए, इस नई सुबह के लिए प्रभु, जो आपकी दया, आपके अनुग्रह से प्रभु हम सबने देखी पिता। इस दिन में परमेश्वर प्रभु हमें आपकी जरूरत है पिता। इस दिन में परमेश्वर आपके हाथ को पकड़ते हुए हम चलने पाए, आपके, आपके इंस्ट्रक्शंस को परमेश्वर हम फॉलो कर सके पिता। आपकी कही हुई बातों को परमेश्वर अपने हृदय पर हम उसे ले ले मेरे पिता, ताकि उसके अनुसार अपने जीवन को चलाएँ परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि तेरे बिना हम कुछ भी नहीं है पिता परमेश्वर। इस सुबह का समय, ये वक्त परमेश्वर पिता जो आपने हम सबको दिया है, जो बहुत ही ज्यादा बहुमूल्य है खुदावंद, मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ पिता कि इस समय हमारे साथ जितने भी भाई बहन इस प्रार्थना में आज की सुबह में शामिल हैं, देश विदेशों से प्रभु, जगह जगहों से पिता, छोटे बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग प्रभु खुदावंद उन्हें आशीष दे, उनके साथ आपकी प्रेजेंस बनी रहे पिता, वो महसूस करे प्रभु कि आप उनके साथ में हैं और आपका अलौकिक पवित्र आत्मा का स्पर्श प्रभु उन्हें महसूस होने पाए पिता। Thank you Lord Jesus. आज के दिन में परमेश्वर प्रभु, प्रभु तेरी भली योजनाएँ हम चाहते हैं हमारे जीवनों में पूरी हो, तेरी इच्छा प्रभु हमारे जीवनों में पूरी हो पिता। आप जो चाहते हैं वो हमारे जीवनों में हो पिता। प्रभु हम अपना भला और बुरा नहीं जानते, परंतु आप हमारा भला बुरा, हमारे हानि और नुकसान क्या है पिता, वो सब आप जानते हैं। इसलिए प्रभु आज का ये दिन और दिन में होने वाले हर एक काम को, अपने परिवारों को, परिवार में बच्चों को, परिवार के एक एक सदस्य को खुदावंद आपके हाथों में देते हैं परमेश्वर पिता।
विनती है परमेश्वर हर एक को अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करे, ज्ञान बुद्धि समझ दे, अपना आनंद, अपनी शांति, अपनी भलाइयों को, अपनी सामर्थ्य को परमेश्वर प्रभु हम सबके जीवनों में दे परमेश्वर, ताकि आज के दिन में प्रभु हम तेरे चलाए हुए चले, आत्मा के चलाए हुए चले परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ रात की सुरक्षा, अच्छी नींद के लिए, विश्राम के लिए प्रभु, आपकी प्रोटेक्शन के लिए। और आज के दिन में प्रभु जब हम अपनी आंखों को खोला तो प्रभु हृदय से धन्यवाद निकला प्रभु कि आज हम जीवित हैं और नई योजना को करने के लिए तैयार हैं, उस पूरे उस योजना के तहत अपने जीवन को ढालने के लिए तैयार हैं। मेरे प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, आज प्रभु आपके लोगों के जीवन में नए दरवाजे खुले, आज उनके जीवन में आशा उम्मीद पूरे होने पाए, प्रार्थना का उत्तर मिलने पाए, ये चंगे होने पाए, इनके लिए उपाय होने पाए, इनकी जरूरतें पूरी होने पाए, इनके लिए वो होने पाए जो आज तक इनके जीवन में नहीं हुआ, इनके प्रभु यीशु मसीह काम आज के दिन में बनने पाए, इनके हर एक रुकावटें दूर होने पाए, ये छुटकारा पाने पाए प्रभु, ये आपकी ओर से आशीषों को पाने पाए, ये आज के दिन में इनके जीवन में होने पाए पिता। ये खाली हाथ आए तो हैं परंतु खाली हाथ वापस न जाए मेरे खुदा, ऐसी प्रार्थना करते खुदावंद। आज के वचन के लिए विशेष रूप से धन्यवाद करते पिता कि सच में आपका वचन कहता है कि भय का कारण तेरे पास ना आएगा। मेरे प्रभु यदि आज इनके जीवन में जो डर बना हुआ है पिता, प्रभु समाज को देखकर खुदावंद, या फिर किसी जान, जानवर को देखकर प्रभु पिता, परिस्थितियों को देखकर, विरोधी को देखकर मेरे प्रभु, कोई भी ड- प्रभु किसी भी गलत बात को लेकर परमेश्वर जो डर इनके मन में है मेरे खुदा, हर प्रकार का डर परमेश्वर पिता आज आप इनके जीवनों से दूर करें, क्योंकि आपने आपने ये बात कही है कि मैं तेरे साथ में हूं, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा और कभी नहीं त्यागूंगा। यस my Lord, इस समय जितने भाई बहन डर में जी रहे खुदावंद, आज आप आप उनसे वादा करते हैं कि वो भय का कारण तेरे पास ना आएगा, क्योंकि मैं तेरे साथ में हूं। इस वायदे के लिए प्रभु, इस बहुत ही स्पेशल प्रॉमिस के लिए प्रभु हम तेरा धन्यवाद करते पिता। आज इस प्रॉमिस को, इस वायदे को तेरे लोग अपने जीवन में रिसीव करने पाए। आज आप रिसीव करें और आज उस डर को कहें कि यीशु जब तूने कहा मैं तेरे साथ में हूं, तो पिता ये डर मेरे पास ना आएगा। इस बात को अपने मुंह से कहें कि जो भी आज आप जिस डर से आज आप गुजर रहे हैं, उस डर को कहें कि ये डर मेरे जीवन में मेरे पास ना आएगा, क्योंकि यीशु जो मेरे समीप, जो मेरे पास, जो मेरे अंदर है, वो मेरे साथ में है। हाँ मेरे प्रभु, मैं प्रार्थना करती हूँ कि इन्हें भयभीत ना होने पड़ेगा, इन्हें प्रभु डरना ना पड़ेगा प्रभु, इन्हें कमजोर ना होना पड़ेगा पिता परमेश्वर। परंतु पिता आपका वचन कहता है कि कोई भी डर का कारण तेरे पास ना आएगा। यीशु मसीह इनके जीवन से हर प्रकार का डर दूर करे पिता।
इन्हें लगता है कहीं इनके बच्चों का कोई नुकसान ना हो जाए, या फिर कोई गलत घटना ना हो जाए, या फिर कोई इनके हाँ इनका नुकसान ना कर दे, या फिर कोई प्रभु इनके घर में पिता परमेश्वर गलत प्रकार की गड़बड़ियों को ना पैदा कर दे। मेरे प्रभु आज हर प्रकार का वो डर जो इन भाई बहनों के जीवन में है, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उस डर को दूर करते पिता, और इस वचन को क्लेम करते जो वचन के द्वारा आपने बातचीत किया। धन्यवाद। इस सुबह में प्रभु विशेष रूप से हम चाहते हैं, आज योजनाएं बनी हैं, प्लान्स बने हैं, बहुत सारे काम है खुदा आज आपके लोगों ने आपके आगे रखे। खुदा ये काम जो आज आपके आगे रखे गए पिता, किन कामों को सफल कर खुदावंद यीशु के नाम से उन कामों पर बरकत और आशीष दे। खुदा इनके हाथों पर आशीष दे। खुदा जिस काम पर हाथ लगाए वो सफल हो, जहां कहीं जाए प्रभु लोगों के लिए आशीष का कारण ठहरे। प्रभु यीशु मसीह ने बुद्धि दे प्रभु, ताकि उस बुद्धि को इस्तेमाल करते हुए प्रभु हर एक मुश्किल कार्य इनके लिए आसान होने पाए। प्रभु इन्हें आप कर्ज मुक्त करें, प्रभु आप इन्हें सफल करें, प्रभु आप इनकी रुकावटों को दूर करें। और इस समय जितने लोग बीमार हैं खुदावंद, जो हॉस्पिटलों में हैं, जो बच्चे बीमार हैं खुदावंद यीशु नासरी के नाम से वो चंगे हो जाएं। गर्मी में होने वाली बीमारियों से, टाइफाइड, जॉन्डिस, पीलिया, प्रभु डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम यीशु नासरी के नाम से दूर हो जाए। जो हार्ट पेशेंट है, कैंसर पेशेंट है, किडनी पेशेंट है, लिवर, स्टमक, लंग्स पेशेंट है, यीशु नासरी के नाम से खुदावंद इसी समय उनके अंदरूनी अंगों को खुदावंद चंगा कर। Be healed in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus Christ. Thank you Father, आपने चंगा किया मेरे प्रभु। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, जो बच्चे परमेश्वर ठीक से खाना नहीं खाते परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ पिता कि प्रभु जो भी शरीर में प्रॉब्लम है यीशु नासरी के नाम से दूर हो जाए। प्रभु वो प्रभु अपना अच्छा खाना लेने पाए। प्रभु जो बच्चे अच्छे फीडिंग नहीं लेते प्रभु यीशु के नाम से फीडिंग लेने पाए पिता। जो बच्चे रात में बहुत ज्यादा रोते खुदावंद, आप उन बच्चों को पिता प्रभु कंट्रोल करें। आप उन बच्चों को पिता परमेश्वर जो भी प्रॉब्लम है उससे छुटकारा दे खुदा, शांति का आत्मा दे, इंजॉय करने वाला तेरा जॉय उनके अंदर आए परमेश्वर पिता, तेरा आनंद उन बच्चों के अंदर आए खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, जिनके हाथ पैर में प्रभु प्रॉब्लम है पिता, प्रभु कोई भी बॉडी पार्ट जो ढंग से नहीं बना है पिता, यीशु नासरी के नाम से उस हड्डी मांस को हम आज्ञा देते हैं कि वो बनने लगे यीशु नासरी के नाम से। खुदा तेरा धन्यवाद। आज के दिन में प्रभु यीशु मसीह जब ये स्कूल, कॉलेजेस, ऑफिसेस के लिए जाते हैं, अपने कामों के लिए जाते हैं या फिर घरों पे रहते हैं, प्रभु तेरी सुरक्षा आपके लोगों के साथ हो, दुर्घटना से बचाएं, फ्रॉड लोगों से बचाएं प्रभु, हर प्रकार के नुकसान से बचाएं परमेश्वर पिता। और आज जिस भी प्रोसेस के लिए प्रभु, जो भी फाइल प्रोसेस है, पेपर प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी कार्य है खुदावंद यीशु के नाम से वो पूरा होने पाए पिता। मेरे प्रभु, प्रभु जिनका बहुत ही ज्यादा इस समय नुकसान जिन्होंने देखा है खुदा उनकी सहायता और मदद कर। इस समय प्रभु बहुत सी जगह में है पिता जो बहुत नुकसान की जगह पर है प्रभु, बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु उन जगहों पर प्रभु तेरी दया आए प्रभु, तेरा अनुग्रह उन जगह पर कर मेरे खुदा, और वहां पर जो लोग प्रभु मुसीबत में है, समस्याओं में खुदा, उन्हें छुटकारा दे खुदा। जितनी प्रार्थना विनतियां इस सुबह में आई हैं खुदा, मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ प्रभु, तूने उनकी सुनी है खुदा, उत्तर हाँ आमीन में दिया है। जितने भाई बहन हमारे साथ में देश विदेशों से सेवा कार्यों में शामिल हो रहे हैं खुदावंद, तेरे राज्य को बढ़ाने के लिए खुदा कार्य कर रहे हैं, आशीष दीजिए प्रभु जी, और जिन्होंने आपके राज्य में बोया उन्हें फलवंत कीजिए प्रभु। धन्यवाद करते हैं, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं, प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।